को भी डेयरी फ़ार्मिंग में डबल मुनाफा कमाना है तो आप अपने एनिमल को गाय और भैंस को दोस्तों यह घास खिलाइए। यह घास क्या है, इसे कब लगाते हैं, इसको जानवरों को खिलाने से क्या क्या बेनिफिट होते हैं, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक बने रहना। जो भी भाई चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इस घास की जो हाइट है बता देता हूँ। देखिए दोस्तों इसकी हाइट ये लहसुन की तरह होता है, जो अपनी लहसुन रहती है इस तरह के इसके पत्ते रहते हैं। लेकिन दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी रहती है। जो अपना बरसिंग घास रहता है उसकी अपेक्षा ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है और ये जो पीखे भी काफ़ी ज़्यादा देता है, मतलब गुच्छे के गुच्छे मतलब निकलते हैं ये। और अभी हम इसकी चौथी बार कटिंग कर रहे हैं और ये सात से आठ बार इसकी कटिंग होती है। ये घास का नाम है मक्खन घास। इसको दोस्तों खिलाने के बेनिफिट मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जानवरों का दूध एक से दो लीटर पक्का सौ परसेंट गारंटी के साथ कहूँगा कि बढ़ता है। यदि आपकी जो एनिमल चाहे गाय हो या भैंस हो, यदि आप गाय आपकी सात लीटर दूध देती है तो मेरा ऐसा मानना है कि वो आठ से नौ लीटर आराम से फेंक देगी। नौ लीटर तो पक्का दोस्तों गारंटी के साथ है, आप एक बार खिला के देखें। भैंस का भी दोस्तों सेम प्रोसेस है कि दो लीटर समथिंग दूध इसमें बढ़ेगा, नाइन्टी नाइन परसेंट मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि मैं खुद तीन साल से इस घास को अपने dairyfarm में यूज़ कर रहा हूँ। और दोस्तों इसमें किसी तरह की कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आती घास को कटिंग करने की। इस घास को दोस्तों एनिमल बहुत ही अच्छी तरीके से खा लेता है, चबा चबा के घास को एक भी नाच नहीं करता, मतलब किसी तरह के इसको ख़राब नहीं करता। नाश बोले तो किसी भी तरह का कुछ भी इसको ऐसा वो खुंद पाँव में खुनता नहीं, कुछ नहीं करता, मतलब बहुत अच्छी तरीके से खाता है, कटिंग करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, नॉर्मल सीधी भाषा में बोलूँ तो। और दोस्तों ये घास का मेन मेरे को सबसे बड़ा जो रिजल्ट वो लगा कि इसमें फैट जानवरों की काफ़ी अच्छी आती है। यदि आपकी आ, कभी सात जीरो की फैट आ रही है या आठ जीरो की फैट आती है आपके एनिमल की, तो मेरा ऐसा मानना है यदि जिस भी जानवर की पाँच जीरो की भी फैट आती तो आप एक से दो परसेंट जो फैट का मतलब आप बढ़ा सकते हो। यदि पाँच जीरो की फैट है तो पक्का गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि सात जीरो की फैट पक्का आएगी, क्योंकि दोस्तों मैं खुद इस घास को इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बरसिंग घास से काफ़ी अच्छा है, लेकिन बरसिंग घास की अपेक्षा थोड़ा महंगा आता है। और इसको लगाते कब हैं, इसको लगाते हैं जैसे ही अपनी धान की फसल कटती है उसके बाद हम इसे बो देते हैं। जिस तरह से बरसिंग घास को बोते हैं उसी तरह से हम इस घास को बो देते हैं। और ये अभी हमारा दोस्तों चलेगा पूरा अप्रैल भर। अभी फरवरी चल रहा है, मार्च और अप्रैल है, ये हमारा जनवरी में भी चला है और फरवरी भी हमारा एंड हो रहा है और मार्च भी चलेगा और अप्रैल भी पूरा एंड होएगा। उसके बाद मई में हम लगाएंगे चरी घास, इसी को हम जोतवा देंगे, मतलब ज़मीन से ट्रैक्टर चला देंगे। उसके बाद चरी घास बो देंगे जो कि भूटे की तरह होता है, उसको कटिंग कर करके खिलाएंगे। फिर वो हमारा चलेगा दोस्तों जुलाई अगस्त तक चलेगा घास वो। उसके बाद फिर नेपियर घास चलेगा। तो ये थी आज की छोटी सी जानकारी, आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।